आरोगी की प्राप्ति के लिए कॉंग्रिस नेता राहूल गांदी आरोगी की देवता भगवान धन्वंतरी की शरण में पहुँच गये हैं आजकल वे केरल के मलपूरम में हैं जहां वे अपने घुटनों का आरिवेदिक उप्चार प्रसिद्य कोटकल आरेव वैदशाला में करवा रहे हैं इसी दोरान वे परिसर में स्थित श्री विशंबर मंदीर में दर्शन और पूजा का अर्चना करने पहुचे विशंबर को भगवान विश्णू का अवतार माना जाता है और आरिव वैदशाला में आने वाले रोगी इस मंदीर में पूजा अर्चना के लिए जरूर आते हैं विशंबर मंदीर केरल के मलपूरम जीले के कोटकल शहर में स्थित एक मंदीर है विशंबरा मंदिर भगवान विश्णू के ववतार भगवान धनवंतरी को समर्पित है और उन्हें आरिवेद के जनक के रूप में जाना जाता है राहुल गांदी ने जिस मंदीर में पूजा की उसके बारे में कहा जाता है कि यह मंदीर आरिवेद चिकित्सकों के लिए बहुत आस्था और महत्वका है क्योंकि भगवान धनवंतरी आरिवेद के देवता है अपने दौरे के दौरान राहूल गांधी आरे डिस्पेंसरी की और से आयोजीत एक सांस्क्रितिक कारेकरम में भी शामिल हुए कारेकरम के दौरान अस्थानिक अलाकारों ने कथकली का प्रदर्शन किया मलेयलम के प्रख्यात लेखा को ग्यानपेट पुरसकार विजेता M.T. वासुदेवन नायर ने भी राहूल गांधी के साथ कथकली निर्त देखा वे आरे वैदशाला में राहूल गांधी के पासी के कमरे में रहकर अपना उपचार करा रहे हैं राहूल गांदी ने इस सम्मंद में एक Facebook पोस्ट भी किया है।